दोस्तों आज इस वीडियो में आपके लिए लेकाया हूँ जेबरॉनिक्स कम्पनी का फोर पोर्ट USB हाब और इसमें जो चारो पोर्ट आपका USB 3.0 सपोर्ट करता है तो इसमें जो आपको स्पीड देखने को मिलेगा बहुत यह अच्छा देखने को मिलेगा और यह जो USB हाब है इसका model number है जेबरॉनिक्स जेब 300HB तो इस तरह का packet में यह आता है कुछ fancy packaging नहीं है तो इस तरह से आप अगर इसको पीछे से open करेंगे तो यह open हो जाएगा तो इस तरह से unboxing experience है तो यह हमारा USB हाब है तो आपको यहाँ पे जो प्लास्टिक का protection दिया गया है यह बहुत ही अच्छा देखने को मिलागा तो इसका speed test में आपको दिखाऊंगा computer में लगा के तो सबसे पहले build quality देख लेते हैं तो build quality उतना खास नहीं है टोटल प्लास्टिक का बना हुआ है प्लास्टिक का quality भी उतना अच्छा नहीं है और इसमें केवेल का quality अच्छा है और यहां पर LED इंडिकेटर भी देखने को मिलेगा computer में जब आप इसको लगाएंगे तब यहां पर LED ग्लो करेगा तो quality उतना खास नहीं है quality आपको decent देखने को मिलता है तो यह जो चारो पोट है चारो पोट को हम लोग एक साथ यूज़ करेंगे computer में लगा के एक हाट डिक्स और एक पेंड्राइब लगा दिया है 16GB का तो यहां पर एक हाट डिक्स मेरा 1TB का है एक 500GB का है और पेंड्राइब 16GB का है तो यह जो हाट डिक्स है हाट डिक्स से कुछ कॉपी करके देखते हैं तो movies के अंदर जाके Hollywood में जाके कुछ movies को select करते हैं जैसे कि यह दो को select करते है 2.63GB तो इसको desktop में copy करते हैं तो यहां पर read speed देखने को मिल जाएगा कितना आपको देखने को मिल रहा है तो 101MB आपको speed देखने को मिल रहा है यहां पर read speed काफी अच्छा है और इसमें write speed भी हम लोग चेक करेंगे कि कैसा write speed आपको देखने को मिलता है इसमें तो read speed 100MB constant आपको देखने को मिल रहा है बहुत यह अच्छा speed है तो यह file copy हो गया तो write speed चेक करना के लिए इसको हम लोग copy करते हैं एक file को और यहां पर paste करते हैं इसको replace करते हैं तो write speed आपको यहां पर fluctuate थोड़ा सा हो रहा है हाँ write speed भी 97, 98, 100 ऐसा आपको देखने को मिल रहा है तो write speed भी बहुत ही अच्छा देखने को मिल रहा है USB 3.0 का जितना speed होना चाहिए उतना ही आ रहा है तो आप इसमें जो pin drive लगा है pin drive में कुछ copy करके देखते हैं तो इस file को pin drive में copy करके देखते हैं तो copy करते हैं और यहां पर paste कर देते हैं तो इसमें कितना speed देखने को मिलता है वो देख लेते हैं तो Linebd enoughπο 5 I am अच्छा स्पीड ही देखने को मिलेगा ऐसा लगता है तो आप देख सकते हैं कि यहां पे 19-14 थोड़ा सा फ्लक्चुएट हो रहा है पहले शुरू में 29 एम भी देखने को मिल रहा है काफी अच्छा स्पीड देखने को मिल रहा है USB 3.0 में तो आप अगर इसको USB 3.0 में लगा के उज़ करेंगे तो आपका स्पीड बहुत अच्छा आपको देखने को मिलेगा और यह पेंड्राइब में कॉपी हो रहा है हाट डिक्स में नहीं 16 जी जो पेंड्राइब लागा है उसमें कॉपी हो रहा है यह 29-30 Mbps तक आपको स्पीड देता है तो काफी अच्छा पिन राइब में भी आपको स्पीड देखने को मिल रहा है तो आप अगर इस USB हब को कम्पीटर में लगाते हैं तो यहां पे ब्लू कलर का LED इंडिकेटर आपको ग्लो करता हुआ देखने क को मिल जाता है तो जैसे कि आपने देखा कि जेवरॉनिक का जेव 300HB जो USB हब है USB हब का परफॉमेंस आपको बहुत ही आच्छा देखने को मिल रहा है USB 3.0 port में आप अगर लगाएंगे तो आपको हाट डिक्स से बहुत ही आच्छा स्पीड आपको देखने को मिलता है USB 3 हो बना हुआ है तो बहुत ही इसमें आपका स्क्रेया चाएगा और इसका केबल है यह केबल बहुत ही छोटा है आप अगर लॉंग डिस्टेंस में इसको यूज करना चाहेंगे तो आप नहीं कर सकते हैं तो आपको पास भी अगर माल्टिपल USB गैजेट से मेरी तरह तो आप इस यूज भी हाब को कॉंसिडर कर सकते हैं और इसका डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे रहा हूं बेस्ट बाइ लिंक वहां से आप पर्चेश कर सकते हैं तो वीडियो अगर हेलफुल लगा है तो वीडियो को प्लीज लाइक कर देजिए क्यूंकि आपका एक लाइक हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेट करता है और और वी इस तरह का हेलफुल वीडियो देखने के लिए हमारा चैनल इनाइल्टिक को अब सब्सक्राइब कर लिजिए तो मिलते हैं कुछ और इंट्रेस्टिंग वीडियो में तो तब तक के लिए बाइबाई